Hlo dosto, मैं Harshita और आप देख रहे हैं Twins my world. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि अभी तुरंत 21 जून 2020 को आने वाला है एक सूर्य ग्रहण, जो कि पहला सूर्य ग्रहण होगा इस पूरे साल का। और अभी 5 जून को तुरंत चंद्र ग्रहण बीता है और तुरंत अभी सूर्य ग्रहण आ गया। तो बहुत सारी लेडीज़ ये सोचती हैं कि ग्रहण के दौरान कैसे बचें। बहुत लोग तो प्रार्थना करते हैं कि उनके प्रेगनेंसी में ग्रहण पड़े ही ना, लेकिन ऑब्वियस सी बात है कि ये खगोलीय एक्टिविटीज़ है, उसमें कुछ नहीं किया जा सकता है। और ख़ुद नॉर्मली जनरली प्रेगनेंसीज़ में, गर्भावस्था में ये सारी चीज़ें होती हैं जिसे थोड़ा सा आप इग्नोर करके चलिए, घबराइए मत। उसके लिए बहुत सारे उपाय भी हैं, आप क्या चीज़ कर सकते हैं, क्या चीज़ नहीं कर सकते हैं, सारी चीज़ की जानकारी आज इस video में ज़रूर दूंगी। तो ये video बनाने का मेन मकसद यही है कि आप लोगों को घबराना नहीं है, अंधविश्वास के ऊपर भी ढकेलना नहीं है। जो लोग इसे मानते हैं, जो लोग फॉलो करना चाहते हैं वो बेशक करें, और जो लोग नहीं करना चाहते हैं, अपनी सासू माँ, माँ या जितने भी बड़े लोग हैं उनकी बात मानकर अगर कुछ फॉलो भी कर लिया जाए, उनकी बात को अगर रख लिया जाए, तो इसमें भी मुझे लगता है कि कोई बुराई नहीं है। क्योंकि देखिए, जिस चीज़ से आप किसी का बुरा नहीं कर रहे हैं, जिससे किसी का नुकसान नहीं हो रहा है, वो चीज़ें आप बेशक कर सकते हैं। लेकिन सबसे ऊपर ज़्यादा ज़रूरी ये चीज़ है कि आपको ये सारी एक्टिविटीज़, अगर बहुत सारे रूल रेगुलेशन है जो कि आपके और आपके बच्चे दोनों के लिए हार्मफुल हो, वो काम आप प्लीज़ मत करिएगा। और ये रिक्वेस्ट मैं उनके बड़े लोगों से भी यही कहना चाहती हूँ कि जितनी भी सासू माएँ हैं, माएँ हैं या जो भी लोग हैं जो कि अगर प्रेशराइज़ करते हैं किसी नियम कानून को इतना ज़्यादा फॉलो करने के लिए जिससे कि गर्भवती स्त्री का कोई भी कंफर्ट नहीं है, वो चीज़ आपको नहीं करनी है। तो शुरू करते हैं अपना video. ये जो सूर्य ग्रहण है वो 21 जून 2020 को सुबह में नौ बज के पंद्रह मिनट से शुरू हो जाएगा और जो कि एंड होगा दोपहर के तीन बजकर चार मिनट में। तो ये कंप्लीट जो अवधि है वो पूरे उस दौरान आपको कुछ नियम कानून फॉलो करने हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि सूतक समय से ही इन सारे चीज़ों को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। और इसका जो सूतक का जो समय है वो एक दिन पहले ही लगने वाला है, यानी कि 20 जून 2020 को रात के नौ बज नौ बज के सोलह मिनट तक ये स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद से जब तक कि सूर्य ग्रहण एंड ना हो, बहुत सारे लोग बहुत सारे नियम कानून फॉलो करते हैं। तो उनमें से दो तीन जो सावधानियां हैं वो लोग बरतते हैं और इसके पीछे की साइंस क्या है ये भी मैं आपको बताना चाहती हूँ। तो ऐसा माना जाता है कि जो सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण की जो छाया है वो गर्भवती स्त्रियों को नहीं पड़ना चाहिए, वो उसके मतलब उनको ये रोशनी भी नहीं आनी चाहिए, ना ही खिड़की से, दरवाजे से। तो उन्हें कंप्लीट आइसोलेशन में रखा जाता है, या तो आप खिड़कियों के दरवाजे खिड़की बंद कर सकते हैं। लेकिन आपको एक दूसरी भी बात बता दूँ कि अगर किसी तरह की इमरजेंसी हो जाए, आपको जाना ही पड़ गया, तो आप बेशक जा सकते हैं, लेकिन आप सावधानी के तौर पर अपने शरीर को अच्छे से ढक लें। आप अगर शरीर को अच्छी तरह से ढक लेंगे तो इसकी जो हार्मफुल रेज हैं वो आप तक नहीं पहुंचती हैं। लेकिन कुछ अंधविश्वास जो लोग मानते हैं वो ये भी सोचते हैं कि बुरी शक्तियां हावी हो जाती हैं इस वक्त। बुरी शक्तियों का तो मैं नहीं जानती हूँ, लेकिन कुछ ऐसे हार्मफुल रेज होते हैं, अल्ट्रा वायलेट रेज इतनी ज़्यादा इस समय ज़्यादा हावी हो जाती हैं जिससे कि आपकी स्किन पे नुकसान पहुँच सकता है, इसलिए आपको चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए।
देखिए, शहर में ऐसा होता है कि लेडीज़ लोग के घर में अंदर बाथरूम होता है, जनरली सबके होता है, लेकिन गांव की लेडीज़ के साथ ऐसा नहीं होता है। उनके थोड़े से दूर में बनाए जाते हैं, जैसे घर के बाहर जो आंगन होता है, आंगन के बाद बाथरूम बना होता है, तो उनको वहाँ से जाने में, आंगन तक जाने में उनको लगता है कि क्या पता इस चीज़ का छाया उन पर पड़े नहीं पड़े। तो आपका बेहतर तरीका यही है कि अपनी आप को ढक लीजिए और जहाँ तक अगर संभव हो आप बाथरूम को यूज़ करना या वॉशरूम यूज़ करना थोड़ा सा अवॉइड कर लीजिए इस ड्यूरेशन में। लेकिन गर्भावस्था का टाइम है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होती है, ऑब्वियस सी बात है कि ब्लैडर के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर पड़ता है, तो अगर आपको जाना ही पड़ गया तो अपने आप को अच्छी तरह से ढक लें। ये तो रही आपकी पहली सावधानी। दूसरी सावधानी आप क्या कर सकते हैं कि इस वक्त आपको खाना पीना नहीं होता है, और बहुत लोगों का ये भी मानना है कि सूतक समय से ही नहीं खाना पीना है और ना ही खाना पीना बनाना भी नहीं है। तो अब इमेजिन करके देख लीजिए कि कोई भी प्रेग्नेंट इंसान, कोई प्रेग्नेंट जो महिला है, वो इतनी देर तक कैसे बिना खाए पिए रहेंगी। रूल को रूल के ही हिसाब से ही फॉलो करना चाहिए, उसके ऊपर हावी नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ थोड़ी सी मिथ है। तो आप सावधानी के तौर पे या फिर बड़े लोगों की अगर बात मानी जाए तो आप उसके ऊपर खाने पीने की जितनी भी वस्तुएं हैं उसके ऊपर आप पहले से तुलसी का पत्ता रख लीजिए। ऐसा माना जाता है कि जो कि हार्मफुल रेज है वहाँ तक नहीं पहुँचती, तुलसी का पत्ता उसे सब कुछ दूर कर देता है। और पीने का भी पानी है उसे भी आप उसके ऊपर तुलसी पत्ता रख दीजिए, तो उसे भी माना जाता है कि उसके बाद आप ग्रहण कर सकती हैं या फिर उसे आप यूज़ कर सकती हैं अगर तुलसी का पत्ता रखा हुआ तो। तो ये सारी छोटी मोटी चीज़ें कर सकते हैं, उनका भी मन रख सकते हैं, तो ये चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएंगी। लेकिन उस समय से लेके लास्ट तक फास्ट करना मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगी, क्योंकि ये आपके और आपके बच्चे के लिए बिल्कुल हार्मफुल है। और तीसरी चीज़, जो लोग ये मानते हैं कि उस समय सोना भी नहीं चाहिए, लेटना भी नहीं चाहिए, तो अब इमेजिन करके देख लीजिए कि आप इतने लंबे समय तक आप कैसे खड़े रह सकते हैं। आप पूरे टाइम देखिए, आप काम भी करते हो तो हाफ एन आवर के बाद आपको लेटना ही चाहिए। जो भी आप नॉर्मल घर के काम कर रहे हैं, हाफ एन आवर, पैंतालीस मिनट, एक घंटे के बाद आपको लेटना ही चाहिए। लेकिन ये जो कंप्लीट अवधि है सुबह के नौ बजे से दोपहर के तीन बजे तक, तो आप इमेजिन कर लीजिए कि इस समय गर्भवती महिला लगातार खड़ी कैसे रह सकती हैं। तो उनकी बात को मानिए और एक छोटा सा उपाय मैं आज बताऊंगी, वो आप ट्रिक फॉलो ज़रूर करिए और आराम से लेटिए, उठिए, बैठिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि मेरे खुद के pregnancy में दो या तीन सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण हुए थे इस तरह के, और मैंने जो उपाय किया और भगवान की दया से मेरे दोनों बच्चे स्वस्थ हैं, अच्छे से हैं, खुश हैं। तो आप इसी भगवान को ही विश्वास में रख के भगवान की कामना कर सकते हैं, उन्हें याद कर सकते हैं। बहुत लोगों का ये भी मानना है कि पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, ठीक है, मत करें, पूजा पाठ नहीं करें, लेकिन मन में अपने भगवान को याद करना, उनसे अपना जो वन टू वन टॉक है, जो एक पर्सनल टॉक होता है भगवान के लिए, अपने बच्चे की कामना तो आप कर सकते हैं, स्वस्थ मांग सकते हैं। तो अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आए, बहुत कंफ्यूजन है लाइफ में, तो आप कम से कम अपने भगवान को याद करिए, खुश रहना सीखिए, हर सिचुएशन में खुश रहना सीखिए। आपको कोई चीज़ अगर करने नहीं भी मिल रही है उसमें भी आप रास्ते ढूंढिए। तो अभी मैं बहुत ज़्यादा लेक्चर नहीं दूंगी, जो उपाय है वो बताती हूँ आपको।
अगर आपको लेटना है, सोना है, उठना है, बैठना है, करवट लेना है, कुछ भी करना है, आप अपने नाप का एक, जैसे मान लीजिए कि एक धागा ले लीजिए, सर से लेके पाँव तक पूरा वो धागा को नापिए और दीवार के ऊपर टांग दीजिए, ऊपर से सेलो टेप लगाइए, नीचे से सेलो टेप लगाइए, खड़ा कर दीजिए। बिल्कुल एक सिंबल होता है कि आपके बिहाफ में वो धागा खड़ा है। अगर आप धागा नहीं कर सकते हैं तो डंडे को नाप के रख लीजिए, एकदम स्टैंडिंग पोजीशन में होना चाहिए, लेकिन मैं तो आपको धागा ही रिकमेंड करूंगी, बिना किसी गांठ के वो धागे को सेलो टेप से चिपका दीजिए और निश्चिंत हो जाइए। जो भी मन करे खाइए पीजिए, आराम से लेटिए, कंफर्टेबल रहना इस समय आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि इस तरह की चीज़ों में अंधविश्वास में पड़ के आप अपना और अपने बच्चे का नुकसान कर दीजिए। तो होप आपको मेरा ये video काफ़ी पसंद आया, अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो उन प्रेग्नेंट लेडीज़ के साथ ज़रूर ये बातें शेयर करिए, या फिर ऐसी लेडीज़ के सामने शेयर करिए जो कि शायद अंधविश्वास में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हावी हैं, बहुत ज़्यादा पड़ गई हैं, तो उनके लिए भी ये सही है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी बड़े लोग होते हैं जो कि आप नियम कानून के नाम पे अपनी बहुओं को, अपनी बेटियों को थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, जो कि सही नहीं है। आपका कंफर्टेबल रहना, बच्चे का स्वस्थ रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बड़े लोग भी समझ जाते हैं ये चीज़ कि आपका स्वस्थ रहेंगी तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चा भी स्वस्थ रहेगा, और किसी को अपना नाती पोता स्वस्थ रहना ही अच्छा लगेगा। इसलिए बेहतर है कि आप उनको भी इस तरह की वीडियोज़, मेरे वीडियोज़ ज़रूर शेयर करिए, ताकि वो ये video देख के थोड़ा उनको समझ आ जाए और उन्हें अच्छा लगे। तो होप आपको मेरा ये video अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, मुझे बहुत खुशी होगी। चैनल अच्छा लग रहा है तो चैनल को एक बार लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.